Hello everyone, welcome back to your YouTube channel for creative studies. आज इस सेशन के माध्यम से हम लोग देखेंगे BPSE 144 के लिए जो है ना Unit 3 चैप्टर नंबर 3 इकाई नंबर 3, इसको हम लोग आज इस सेशन के माध्यम से देखेंगे। देखिए, इससे पहले और भी क्लासेस इसकी ऑलरेडी हो चुकी है, इसका एक प्लेलिस्ट बना दिया गया है BPSE 144 important question with answer के नेम से। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ सबसे ऊपर में मिल जाएगा। आप उस लिंक से आप आसानी तरीके से लिस्ट में जा सकते हैं और आसानी तरीके से सारे के सारे क्लास कर सकते हैं। तो सो आप सभी ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा इससे पहले वाली क्लासेस। और आज जैसा कि इकाई 3 चैप्टर नंबर 3 को देखेंगे, इसका नाम है दक्षिण एशिया में विविधता और बहुलवाद। ये बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट, सब्जेक्ट है और चैप्टर भी है, इंपॉर्टेंट भी रहेगा। तो इसमें देखिए, इसमें से कौन-कौन से टॉपिक्स जो है इंपॉर्टेंट रहेगा आपकी एग्जाम के दृष्टिकोण से भी, तो इसको देख लेते हैं पहले। देखिए, जैसे कि इसमें सबसे पहले बात तो हम लोग देखेंगे विविधता क्या होती है और बहुलवाद क्या होता है, इसको हम लोग समझेंगे सबसे पहले। ये इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि जब तक विविधता और बहुलवाद समझेंगे ही नहीं तो समझ में बाकी चीज़ें नहीं आएगी। और बाकी जो है इसमें, इसमें देखिए इस टॉपिक्स में से इसमें से कुछ ही इम्पोर्टेंट है। तो इसमें हम लोग जैसे कि आपका हो गया प्रसार की विविधता, मतलब कि क्षेत्र की विवि-, विविधता, यानी क्षेत्र ही होता है प्रसार मतलब, ठीक है। उसके बाद आपका जो है ना भाषा विविधता, जातीय व्यवस्था, ये इम्पोर्टेंट है, ओके। उसके बाद एक हम लोग ये देखेंगे राजनीतिक बहुलवाद, ये जो है ना हम लोग इम्पोर्टेंट है, हम लोग इसको कवर करेंगे, ठीक है। देखिए, पढ़ने को बहुत कुछ है, हम लोग कुछ स्मार्ट वर्क, स्मार्ट वर्क करेंगे, ओके। तो इसमें हम लोग देखेंगे आज के सेशन में तो क-, कवर नहीं हो पाएगी क्योंकि ये यूनिट थोड़ा लॉन्ग है, तो मैं बनाऊंगा तो फिर क-, बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा, तो इसके लिए मैं पार्ट 2 लाऊंगा। इसके लिए पहले ही बता दे रहा हूँ, आप सभी तो हमारे साथ जुड़े रहिएगा। आज के इस सेशन में जो हम लोग विविधता को समझेंगे और क्षेत्र की विविधता यानी प्रसार की विविधता, ये दोनों टॉपिक्स को कवर करेंगे, ये दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो इसको देखेंगे। चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं विविधता और बहुलवाद क्या होता है, वो जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए यहाँ से देखिए, आप सभी सुनिए मेरी बातों को, ठीक है। विविधता और क्षेत्रवाद क्या है, बहुलवाद क्या है, देखिए आप सभी देखिए क्या क्या कह रहा है। इससे पहले कि हम दक्षिण एशिया में विविधता और बहुलवाद की सीमा तथा पैमाने पर चर्चा करें, दो अवधारणा एवं उनके अंतर्बंध अंदर संबंधों को समझना आवश्यक प्रतीत होता है। देखिए इसमें ये कहा जा रहा है कि बहुलवाद और विविधता को जानने से पहले हमें जो ना दो अवधारणाओं को जानना चाहिए जो बहुत ही ज़्यादा आवश्यक प्रतीत होता, आवश्यक सूचना देता है, यानी कि उसको यदि आप समझ जाते हैं तो विविधता और बहुलवाद क्या होता है उसको हम लोग समझ सकते हैं, ठीक है। आगे कहा जा रहा है वस्तुतः तो विविधता का अर्थ, विविधता को अर्थ अनेक पर, अनेक तरह के प्रकारों से है, यानी कि विविधता का अर्थ जो है अनेक प्रकार से होते हैं। कि विविधता मतलब होता है ना कि अब जो है ना कि कोई चीज़ है, कोई देश है, उसमें अनेक बहुत चीज़ें चीज़ हैं। जैसे ये देश है, देश में भी जो है विविधता है कि इसमें यहाँ की स्थिति, वहाँ की सिचुएशन, वहाँ का संविधान वगैरह, ये जो ना अनेक से है, यानी कि यहाँ की जो है ना आप किस तरह से मतलब यही होता है विविधता का अर्थ अनेक प्रकार से होते हैं, ठीक है। यहाँ विविधता के बारे में बताया जा रहा है, विविधता मतलब ही होता है अनेक, विविध, विविध मतलब अनेक, विविधता अनेक। ओके, अवधारणा एक विस्तृत दृष्टिकोण लेते हैं। अवधारणा जो है एक विस्तृत, विस्तृत यानी कि बड़ा अप्रोच लेते हैं, एक विस्तृत तरीके से अप्रोच लेते हैं, ठीक है। वे विविधता के विचार को अंतर और असमानता से निहित अर्थों तक बढ़ाया जा सकता है। विविधता के विचार को जो है ना अंतर और असमानता रूप से जो है ना उसके अर्थ जो होती है उसको बढ़ाया जाता है। उसके जितने भी अर्थ होते हैं और असमानता होते हैं, उसमें जितने भी डिफरेंट होते हैं, अंतर होते हैं विविधता में, विविधता के विचार में, तो उसको जो है ना बढ़, उसके अर्थों को बढ़ाया जाता है। जितने भी अर्थ हैं, जैसे कि विविधता मतलब है कि अनेक होता है। आप विविधता में जैसे आप में ही आपके बारे में पूछा जाएगा, आप में विविधता बताएं, ठीक है, तो वही है, आप में बहुत सारे गुण हैं, आप में बहुत सारी अच्छाइयाँ हैं, बुराइयाँ हैं, तो ये प्रकार की जो है ना विविधता ही है, ठीक है। ओके, तो दूसरे शब्दों में हम लोग समझ सकते हैं कि अवधारणात्मक रूप से विविधता मानव या भौतिक और अस्तित्व के किसी विशेष संदर्भ में प्रचलित विविधता, अंतर या असमानताओं के लिए है। यानी कि पहला, पहले शब्दों में तो ये कहा गया कि विविधता में जो ना विविधता का अर्थ होता है अनेक प्रकार के, और दूसरा में कहा जाता है उसकी अवधारणात्मक जो होती है, उसकी जो अवधारणा होती है वो अवधारणा रूप से उसकी जो अनेक प्रकार की विविधता होती है उसके मानव जाति या भौतिक स्थिति की विशेष पर, विशेष संदर्भ में आपकी जो खास था संदर्भ में जो ना बताया जाता है, प्रचलित होता है। उसके उसके बाद अंतर और समानता के लिए जाना जाता है। अरे बाबा, विविधता के बारे में हम लोग समझ सकते हैं, जैसे कि मान के चलो अब किसी देश के बारे में बताया जा रहा है, विविधता बताएं तो उसमें जो अंतर बताया जाता है, जैसे भारत हो गया, पाकिस्तान के बीच में विविधता बताया जाएगा, तो उसमें भारत के पास ये है, पाकिस्तान के पास वो है, तो इस प्रकार की विविधता मतलब अंतर बताया जाता है, असमानता के लिए जाना जाता है विविधता, समझ रहे हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के माध्यम से बताया गया, उदाहरण के लिए, जबकि एक विशिष्ट सामाजिक राजनीतिक संदर्भ में मानव के विविध अस्तित्व को बहुल संस्कृतवादी जैसे शब्दों द्वारा निरूपित किया जाता है। यानी एग्जाम्पल विशिष्ट समाज मतलब कि विशेष प्रकार की जो सोसाइटी होती है, पॉलिटिकल पॉलिटिशियन होती है, उसके संदर्भ में जो है ना उसके हित में उसके बारे में कहा जाता है कि मानव के विविध के रूप में जो है ना और अस्तित्व को, जैसे बहुल संस्कृतवादी होती है ना कि बहु, बहु अनेक प्रकार की वहाँ की जो ना कल्चरवादी होती हैं, जैसे शब्दों से हम लोग निरूपित करते हैं किसको, ये विविधता को दर्शाते हैं। विविधता के बारे में हम लोग यही समझते हैं कि वहाँ की जो ना सामाजिक स्थिति के बारे में, उसकी समाज और राजनीति के संदर्भ में हम लोग किस तरह की वहाँ की जो ना बहुल संस्कृति, वहाँ की कल्चर कल्चर है अलग अलग, जैसे अभी समझ चुके हैं ना कि पाकिस्तान में ऐसी कल्चर हैं, हिंदुस्तान में ऐसे कल्चर है, तो ये प्रकार की कहा जा रहा है कि वो, वो जो ना मानव के विविध अस्तित्व को जो ना वो बहुल संस्कृतवादी जैसे शब्दों से हम लोग निरूपित करते हैं किसको, विविधता को, समझ सकते हैं इतना समझ चुके ना। उसके बाद आगे कहा जा रहा है भौतिक क्षेत्र में असंख्य प्रजातियों के विविध सह अस्तित्व का वर्णन करने का सबसे अच्छा तरीका पूर्व का विका विचार जैव विविधता पर आना है। देखिए भौतिक क्षेत्र में जो है ना आपका भौतिकी क्षेत्र में जो है असंख्य मतलब कि जो संख्या लिमिट ना हो, मतलब पता ना हो, ठीक है। उसके प्रजातियों के विविध प्रजातियों के विभिन्न विभिन्न प्रकार के सह अस्तित्व का वर्णन करने के लिए जो है वो सबसे अच्छा तरीका है।
सबसे अच्छा तरीका पूर्व का विचार जैसे जैव विविधता पर आना है, विविधता के बारे में, ठीक है, समझ चुके। उसके बाद आगे कहा जा रहा है, बहरहाल आधुनिक संगठनों में विविधता के आयामों को रेखांकित करते हुए लिटविन ने छह मौलिक विशेषताओं के साथ विविधता का सीमांकन किया। देखिए ये आधुनिक संगठन जो ना मॉडर्न है, जो समूह होती है, संगठन होती है, उसमें विविधता के आयामों के बारे में जो है ना लिटविन जो विद्वान थे, थिंकर थे, विचारक थे जो ना लिटविन, उन्होंने छह मौलिक विशेषताओं का साथ विविधता का सीमांकन किया है। यानी मौलिक विविधता के बारे में, विविधता के बारे में, विविधता के बारे में जो ना बताया है, सीमांकन किया है, जिसमें से देखिए क्या क्या है, आयु हो गया, जातीयता होता, लिंग हो गया, शारीरिक पहलू या क्षमताएं हो गया, नस्ल और यौन अभिविन्यास, ये सभी जो है छः छः मौलिक अधिकार हो गए, मौलिक विशेषता हो गए, ये विविधता के बारे में जो लिटविन ने दिया गया था, लिटविन के द्वारा। ओके, उसके बाद आगे कहा जा रहा है उनकी कार्यात्मक अभिव्यक्ति में प्राथमिक विशेषताओं को शिक्षा, भौगोलिक स्थिति, आय, वैवाहिक स्थिति, धार्मिक विश्वासों और कार्य अनुभव के संदर्भ में आठ और अस्थायी या माध्यमिक विशेषताओं के रूप में व्यक्त किया जाता है। ये जो है ना इनकी कार्यात्मक, उनकी जो है ना विविधता के बाद जो है ना कार्य होती है, उसमें सबसे प्राथमिक प्राथमिक जो दिया जाता है वो उसकी शिक्षा का होता है, उसके बाद भौगोलिक स्थिति का होता है, ठीक है। वहाँ की भौगोलिक स्थिति कैसे, भौगोलिक स्थिति मतलब वहाँ के मानचित्र के बारे में, कौन से देश में किस क्षेत्र के पास जो नदी है, तालाब है, समुद्र है, मतलब मार्ग है, कैसे कैसे चीज़ें हैं वो भौगोलिक स्थिति के बारे में। उसके बाद आय कितनी है, वैवाहिक स्थिति कैसी है, धार्मिक हो गया, संस्कृति हो गया, विश्वास हो गया, कार्य हो गया, ये सभी चीज़ें जो है वो उसकी कार्यात्मक अभिव्यक्ति में बताया जाता है। ओके, विशेषताओं के रूप में व्यक्त किया जाता है। उसके बाद आगे कहा जाता है, ये लिटविन के द्वारा ही ये सब चीज़ें बताया जा रहा है, ठीक है, ठीक है ना। उसके बाद यह उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है कि विविधता के गुण दृश्यता के डिग्री और विभिन्न कर्ताओं द्वारा उपयोग किया जाता है जाना दोनों के संदर्भ में अत्यधिक परिवर्तनशील है। ये जो है इसका उल्लेख नहीं करने की आवश्यकता नहीं है, ये विविधता के बारे में ये उल्लेख करने की आवश्यकता नहीं है कि विविधता के गुण जो है ना दृश्यता के डिग्री और विभिन्न कर्ताओं द्वारा उपयोग किया जाना है। देखिए ये हो गया विविधता के बारे में। अब बहुलवाद, देखिए विविधता के बारे में फिर से मैं ऐसे सिंपल लैंग्वेज में बता दे रहा हूँ। विविधता का अर्थ जो होता है वो अनेकों प्रकार के से होता है, ठीक है। अलग अलग क्षेत्रों के, अलग अलग देश के, अलग अलग राष्ट्र के अलग अलग कल्चर होते हैं, अलग अलग प्रकार के वहाँ की संविधान होते हैं, रीति रिवाज होते हैं, सब चीज़ें रीत अलग अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है। वहाँ की आयु जो है ना, कि शादी करने की आयु अलग होती है, सभी प्रकार की मतलब विविधता मतलब कि भिन्नताएँ जो होती है वो विविधता के रूप में होती है, ठीक है। वो आसानी तरीके से समझ सकते हैं। जैसे लिटविन ने जो है ना छः मौलिक विशेषताओं के बारे में इन्होंने बताया है विविधता के बारे में, जिसमें से पहला है आयु हो जाएगा, जातीयता हो जाएगा, लिंग हो गया, शारीरिक पहलू हो गया, उसके बाद नस्ल और यौन अभिविन्यास, इसको याद रखिएगा, ठीक है। तो इस प्रकार विविधता के बारे में हो गया। उसके देखिए बहुलवाद, बहुलवाद में क्या होता है इसको अब देखते हैं।
बहुलवाद की अवधारणा विविधता के विचार से निकटता से संबंधित है, लेकिन समान नहीं है। देखिए बहुलवाद हो गया, विविधता हो गया। देखिए बहुलवाद मतलब कि बहुल मतलब कि अनेक प्रकार के, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन, वचन याद है ना, वही होता है बहुलवाद। यानी कि एक होता है, दो होता है, या एक ए, दो या दो से अधिक जो है ना बहुलवाद में आ गया। जिस तरह से विविधता के रूप में है, एक दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं, निकटता है, लेकिन ये समान नहीं है। ठीक है, विविधता का मतलब होता है कि विविधता अनेक प्रकार के, वो प्रकार के, उसके बाद बहुलता मतलब बहुत प्रकार के, मतलब दोनों एक तरीके से हैं लेकिन भिन्नताएं हैं। ओके, जिस तरह से आप सिंघारा समोसा है एक ही, लेकिन नाम अलग अलग है, ठीक है, ये, ये अलग चीज़ें हैं। ओके, ये दोनों भिन्नताएं हैं। जैसे आप समोसा और सिंघारा बोल सकते हो एक ही चीज़ को, लेकिन इसमें नहीं होगा ये। ठीक है, ये दोनों जो है ना दिखने में समान लगता है लेकिन ये भिन्नताएं हैं। ठीक है ना, समझ लिए। उसके देखिए इस आगे कहा जाए, सीधे शब्दों में कहें तो बहुलवाद एक निश्चित क्षेत्र के अंतर्गत कई संस्थाओं के अस्तित्व लिए गए हैं। सीधे शब्दों में हम लोग कह सकते हैं कि बहुलवाद जो है एक निश्चित क्षेत्र जो जो वो क्षेत्र होती है उसके अंतर्गत जो ना कई संस्थान अस्तित्व में लिए गए हैं। ठीक है, उसके बाद कही जाता है, आगे कहा जाता है ये संस्थाएं विविध हो सकती है या नहीं। ये जो है बहुलवाद जो है ना विविध हो सकती है नहीं, विविधता हो सकती है नहीं, इसमें इसके बारे में कहा जा रहा है। लेकिन बहुलवाद के विचार के लिए मौलिक रूप से एक विशेष क्षेत्र में एक या कई कर्ताओं द्वारा अस्तित्व होता है। ठीक है, लेकिन बहुलवाद के विचार जो होते हैं, जैसे कि विविधता का विचार के बारे में हम लोग देख चुके थे, अब बहुलवाद के विचार जो होते हैं वो मौलिक रूप से जो होती है उसके विशेष क्षेत्र एक या कई कर्ताओं का अस्तित्व होता है। जैसे बताया ना कि एक वचन, द्विवचन, इस एक या दो या दो या दो से अधिक, उसी तरह इसमें कहा जा रहा है कि एक, एक या कई कर्ताओं का अस्तित्व होता है। बहुलवाद में जो है एक या कई कर्ताओं का अस्तित्व होता है, कार्यालय होता है, मतलब महत्वपूर्ण होता है। इस प्रकार बहुलवाद के विचार मूल रूप से यह यह है कि परिवार, समूह, समुदाय, संगठन, समाज, देश आदि जैसे विश्लेषण की एक इकाई के रूप में जो कुछ भी खड़ा होता है। देखिए बहुलवाद का मतलब क्या होता है, आप अकेले नहीं हो गया, अकेले रहेंगे तो मतलब एक आदमी हो गया। इसमें कहा जा रहा है आपके पूरे परिवार एक बहुलवाद का पार्ट है, समूह जो है बहुलवाद का पार्ट है, समुदाय बहुलवाद का पार्ट है, संगठन बहुलवाद का पार्ट है, समाज, देश, ये सभी जो है बहुलवाद का एक पार्ट है, एक इकाई है। समझ गए। उसके बाद कहा जाता है वह एक से अधिक तत्वों से निर्मित होता है। मैंने जैसे बताया कि बहुलवाद जो होती है वो एक से अधिक, यानी कि दो या दो से अधिक होनी चाहिए, वो बहुलवाद के अंतर्गत आएगा, वही कहा जा रहा है इसमें। ठीक है ना, यह उतना ही महत्वपूर्ण है कि ये तत्व एक दूसरे के साथ इस तरह से संबंध में खड़े होते हैं। ये जो है महत्वपूर्ण है कि ये तत्व जो है ना एक दूसरे के साथ एक तरह के से खड़े होते हैं। ठीक है, लेकिन उनका अस्तित्व बाहरी और स्वायत्त होता है। इसके अलावा संगठन की संपूर्णता को कभी भी उन उनमें से किसी के द्वारा ग्रसित नहीं किया जा सकता है। ये जो है ना संगठन की संपूर्णता जो है कभी भी उनके द्वारा हम लोग ग्रसित नहीं कर सकते हैं, कोई भी दिक्कतें नहीं दे सकते हैं। ठीक है, स्पष्ट रूप से बहुलवाद में विभिन्न संस्थाओं को एक दूसरे के साथ इस तरह से सह अस्तित्व में के साथ रखा रखा जाता है कि जिसमें कुछ नहीं सब कुछ शामिल होता है। ये जो स्पष्ट रूप से हम लोग बहुलवाद में जो विभिन्न विभिन्न प्रकार के संस्थान होती है, समूह होते हैं, संगठन होती है, वो एक दूसरे के साथ इस तरह से जुड़े हुए रहते हैं, जैसे कि हम लोग कुछ भी कुछ नहीं में सब कुछ शामिल होता है। यानी कि संगठन में जो कुछ नहीं है फिर भी हम लोग उसमें शामिल होते हैं, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है लोकतांत्रिक संवाद में बहुलवाद एक तत्व द्वारा दूसरे तत्व के अस्तित्व पर, पर किसी प्रकार के वर्चस्व का खंडन करता है। ये लोकतांत्रिक रूप से जो ना लोकतांत्रिक संवाद के रूप से हम लोग कह सकते हैं कि इस लोकतांत्रिक संवाद में कहा जाता है बहुलवाद जो होती है एक तत्व द्वारा दूसरे तत्व के अस्तित्व पर किसी प्रकार का वर्चस्व करना, मतलब एक तत्व के द्वारा जो है ना एक के आदमी के द्वारा दूसरे आदमी से किसी प्रकार का वर्चस्व खंडन नहीं कर सकता, खंडन करता है, ठीक है, सॉरी करता है। उसके बाद इसी तरह से मैं कह रहा है। उसके संक्षेप में विस्तार रूप से हम लोग जो है ना बहुलवाद की दो विशिष्ट विशेषताएं के रूप में देख सकते हैं। जैसे कि हो गया एक, एक तरफ एक संगठन के भीतर कई कर्ताओं या संस्थाओं का अस्तित्व होता है और दूसरी तरफ जो है प्रत्येक संस्था के लिए स्वायत्त स्थान होता है। देखिए एक पहला विशेषता यह है कि इसके संगठन के भीतर कई कर्ताएं होती है, ठीक है। जैसे संगठन है, संगठन में बहुत सारी कर्ताएं हैं, संस्थाएं होती है। उसको दूसरी तरफ से जो है ना एक संस्था के लिए स्वायत्त स्थान होता है, जो उसकी संस्थान होती है उसके लिए एक प्रकार का एक अच्छा सा कार्यालय होना चाहिए, कार्य स्वायत्त स्थान होता है, ओके। उसके बाद हालांकि दुनिया के विभिन्न हिस्सों में बहुलवाद की वास्तविक कार्यप्रणाली बहुत भिन्न है। हालांकि दुनिया में जो है ना पूरे विभिन्न प्रकार के हिस्सों में बहुलवाद की वास्तविक कार्यप्रणाली यानी बहुलवाद की जो नियम कानून जो भी है वो बहुत भिन्न भिन्न है। जैसे पहले भी बहुलवाद में भी विविधता में भी देख चुके हैं कि अलग अलग देश में अलग अलग प्रकार के संविधान है, नियम है, कानून है, कल्चर है, उसी तरह से बहुलवाद में भी कहा जा रहा है उसके, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है अमूर्त तथा व्यवहारिक दोनों स्तरों पर विविधता और बहुलवाद साथ साथ मौजूद हो सकते हैं। अमूर्त हो गया व्यवहारिक रूप से जो ना ये बिजनेस के रूप में हम लोग विविधता और बहुलवाद को एक तरीके से हम लोग मौजूद कर सकते हैं, जबकि अधिकांशतः विविधता आमतौर पर निर्धारित की जाती है। जो ज़्यादातर जो है वो विविधता जो है उसके उसको जो ना लिमिट उसमें फिक्स कर दिया जाता है, निर्धारित कर दिया जाता है। बहुलवाद अक्सर विभिन्न हितधारकों को कार्यात्मक स्वायत्त का स्थान प्रदान करता है ताकि सभी और लोकतांत्रिक समाजों को सुनिश्चित निर्माण किया जा सके। ये बहुलवाद जो होती है वो कि जो ना हितधारी होते हैं जिसके प्रति जो योग होते हैं उसके अनुसार कार्य करते हैं। जैसे जैसे अभी बहुलवाद में देख चुके हैं ना, उसमें कार्यालय होते हैं, कार्यालय के अंतर्गत जो ना बहुत सारे अधिकारी होते हैं। उसके बाद जो ना एक स्वायत्त स्थान भी होना चाहिए, ये बहुलवाद का उसके जो है बहुलवाद में यही होता है, ठीक है ना, ओके। इसमें बहुत भिन्नताएं होती है। तदनुसार एक अस्थायी सामाजिक राजनीतिक विविधता व्यवस्था के रूप में कार्य करने हेतु विविधता को बहुलवाद के ढांचे में मूल रूप से बुनने की आवश्यकता है, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है दूसरे शब्दों में हम लोग विविधता का उचित और व्यापक समायोजन भारत जैसे देशों में एकजुट और शांतिपूर्ण सामूहिक जीवन के लिए एक प्रकार की पूर्ण शर्त बन सकता है। ये दूसरे शब्दों में जो है विविधता का उचित और व्यापक रूप से मतलब कि सही तरीके से और व्यापक रूप से, बड़ा विस्तार रूप से जो ना समायोजन भारत जैसे देशों में, अपना प्यारा देश भारत में, इसमें एकजुट और शांतिपूर्ण सामूहिक जीवन के लिए यहाँ पे जो ना अपना प्यारा देश भारत में एकजुटता है, उसके शांतिपूर्ण तरीके से जीवन जीवन के लिए, जीवन जीने के लिए एक प्रकार का गर्व हम लोग शर्त बन जाता है हमारे लिए, ये जो विविधता और बहुलवाद के रूप में, ठीक है। हालांकि बहुलवाद एक सुविचारित विकल्प है, बहुलवाद जो है सुविचारित विकल्प है जो समाज में नागरिक संस्कृति को समेकित करते हुए लोकतंत्र, संघवाद, बहुल संस्कृतिवाद, स्वतंत्रता और अपने लोगों की स्वतंत्र इच्छा के मानदंडों को महत्व देता है। ओके, यथावत यही कारण है कि हालांकि दक्षिण एशिया में काफ़ी विविधता है, ठीक है, यही कारण है कि जो दक्षिण एशिया में काफ़ी विविधता है। दक्षिण एशिया में जो है ना बहुत बहुत प्रकार की भिन्नताएं हैं, आप देख सकते हैं ना बगल के पड़ोसी देश अपना देश में बहुत सारी विविधताएं, बहुत सारी भिन्नताएं, ठीक है। उसके बाद लेकिन बहुलवाद को इस क्षेत्र के विभिन्न देशों की सामाजिक, सांस्कृतिक और राजनीतिक प्रशासनिक प्रणालियों को रेखांकित करने वाले सार्वभौमिक मूल रूप से रूप में नहीं पाया गया है। ये जो है ना जैसे कि विविधता जो है ना अलग अलग देशों में अलग प्रकार की, अलग तरीके से, अलग माहौल में देखा गया है, लेकिन बहुलवाद में इस तरह से नहीं देखा गया है, ठीक है। तो इस प्रकार जो है हमारा बहुलवाद और विविधता के बारे में देख चुके हैं। विविधता क्या है, बहुलवाद क्या है, अगर आपको पूछा जाए तो आप आसानी तरीके से सरल भाषा में लिख सकते हैं, आसानी तरीके से, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक आपका आ जाएगा, देखिए ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, ये क्षेत्र की विविधता यानी कि प्रसार का विविधता, ठीक है, इसको हम लोग देख लेते हैं। ओके, तो इसमें देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, यह क्षेत्र भारतीय पठार द्वारा मुख्य रूप से गठित होने का बावजूद स्थानिक विविधता से असाधारण रूप से परिपूर्ण है। ये देखिए ये क्षेत्र जो होती है, क्षेत्र की विविधता के बारे में बताया, मतलब क्षेत्र जो है ना आपका जो क्षेत्र होती है उसकी विविधता के बारे में, मतलब विविधता के बारे में समझ चुके हैं, तो उसके बारे में कहा जाता है अपना देश प्यारा भारत के बारे में, उसके पठार जो है द्वारा मुख्य रूप से गठित होने के बावजूद जो है इसकी स्थानिक विविधता से असाधारण रूप से परिपूर्ण है। यहाँ के जो है ना अपना प्यारा देश पठार के रूप में हम लोग गठित होने के हैं, फिर भी फिर भी जो है ना हम लोग वहाँ की जो है ना स्थानीय विविधता होती है हमारे प्यारे देश भारत में जो है ना उसकी अधारण और साधारण रही से परिपूर्ण है, ठीक है। इस क्षेत्र के सबसे बड़े देश के रूप में भारत एक विशिष्ट स्थान है। इस क्षेत्र में जो है ना दक्षिण एशिया में जो है सबसे ज़्यादा बड़ा देश अपना प्यारा देश भारत है, वो स्थान है जहाँ देश के किसी न किसी हिस्से में सभी प्रकार का भू आकृति विज्ञान संरचनाएं प्रकट होती है। वहाँ किसी न किसी प्रकार से किसी न किसी हिस्से के जो है ना सभी प्रकार की वहाँ की भूमि की आकृति हो गया, उसकी विज्ञान की संरचना प्रकट होती है, सामने आती है। उदाहरण के माध्यम से कहा जा रहा है भारत देश की भौगोलिक विविधता में उत्तर में विशाल हिमालय, बृहत नदियों के सघन नेटवर्क से घिरे विशाल उत्तर भारतीय मैदान, अपनी उपजाऊ स्थलाकृति के साथ दक्कन का पठार, पश्चिमी राजस्थान में थार रेगिस्तान, गुजरात में कच्छ का रण शामिल है। और देखिए ये जो है ना अपना प्यारा एग्जाम्पल के माध्यम से अपना भारत का चौहद्दी के बारे में बताया जा रहा है। ये जो है ना भारत के उत्तर के बारे में बताया जा रहा है कि उत्तर में जो ना विशाल हिमालय है, जो नेपाल के करीब है, समझ सकते हैं ना, नेपाल में ही है हिमालय, तो वो विशाल हिमालय हो गया, वृहद नदियों का संघर्ष हो गया, ये सब जो है ना आपके अपना प्यारा प्यारा भारत देश के उत्तर क्षेत्र में है, ठीक है। उसके बाद पूर्व पश्चिम और दक्षिण में लंबे तटीय क्षेत्र क्रमशः बंगाल की खाड़ी है, उसके बाद अरब सागर और हिंद महासागर से निर्मित है। ये जो है ना अपना प्यारा देश भारत की चौहद्दी के रूप में हम लोग जान सकते हैं, समझ सकते हैं। पूर्व में क्या है, पश्चिम में क्या है, उत्तर में क्या है, दक्षिण में क्या है। ओके, अंडमान और निकोबार एवं महाद्वीप लक्षद्वीप के द्वीप समूह भारत की स्थानिक विविधता को और बढ़ाते हैं। अंडमान हो गया और निकोबार जो है वो लक्षद्वीप के द्वीप को समूह को हम लोग स्थानीय विविधता को और बढ़ाते हैं, ठीक है। उसके बाद आगे कहा जा रहा है भारत के अलावा पाकिस्तान में देश के विभिन्न हिस्सों में कई प्रकार की भू आकृतियों और भौगोलिक संरचनाओं के साथ स्थानीय विविधता भी है। जैसे भारत के अलावा जो है ना अपना प्यारा देश भारत के अलावा पाकिस्तान में भी विभिन्न प्रकार के हिस्सों में जो है ना इसकी भू आकृति, उसकी भूमि की आकृति जो हो गया वो भौगोलिक संरचना के साथ स्थानिक विविधता है, ठीक है। अफगानिस्तान हो गया, बांग्लादेश में भी अत्यधिक स्थानीय विविधता दिखाई देती है। यानी कि सिर्फ भारत में ही स्थानिक विविधता नहीं है, बल्कि पाकिस्तान में भी है, अफगानिस्तान में भी है, बांग्लादेश में भी है, ठीक है। हालांकि भारत और पाकिस्तान के पैमाने और आयाम की नहीं है, ये जो है ना भारत और पाकिस्तान के जो है ना उसके पैमाने जो होती है उसके आयाम का नहीं है उसके, जबकि दोनों में अलग अलग भौगोलिक विशेषताएं हैं जो अनेक अधिकांश उनके अधिकांश क्षेत्रों पर हावी है। ये जो है ना दोनों देशों में अलग अलग प्रकार के उसकी भौगोलिक विशेषताएं हैं, वहाँ के क्षेत्र की विशेषताएं अलग अलग प्रकार के हैं और अधिकांश क्षेत्र पर हावी हैं, ठीक है। ये भारत और पाकिस्तान का जो ना भौगोलिक क्षेत्र जो है ना बहुत सारे देशों में जो ना काफ़ी हावी है, उस पर भारी पड़ा है। स्थलाकृति में सूक्ष्म अंतर और कुछ देशों में जलवायु उनकी स्थानिक विविधता के प्रमाण हैं। भारत और पाकिस्तान देश जैसे देशों में प्रचलित वृहद भू आकृति विज्ञान की विविधताओं के विपरीत दक्षिण एशिया में भी अपनी अनूठी स्थानीय स्थिति वाले देशों से बना है, जो कई प्रकार कई बार काफ़ी समान और एक जैसे होते हैं। ये भारत और पाकिस्तान जैसे देशों में जो ना प्रचलित प्रकार के भू आकृति जो होती है इसकी विविधता के होने के बावजूद भी इसके अलावा जो है इसका उल्टा जो होती है दक्षिण एशिया में काफ़ी अनूठी स्थानीय स्थिति वाले देश हैं, ठीक है। उसके तहत जैसे कि एग्जाम्पल बताया गया, एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। नेपाल और भूटान की क्षेत्र विशेषताओं को देखता है। नेपाल और भूटान की क्षेत्र विशेषता, वहाँ की जो है ना स्थानीय क्षेत्र हो गए जो विशेषताएं उसको देखता है और उनकी मुख्य भूमि में काफ़ी हद तक एक समान स्थलाकृति मिलती है। नेपाल हो गया और भूटान में जो है ना एक दूसरे के साथ समान स्थित स्थलाकृति वहाँ की स्थल स्थिति जो है ना मिलती जुलती है। दूसरे शब्दों में नेपाल और भूटान दोनों ही हिमालय के मुख्य हिस्सों में स्थित है। नेपाल और भूटान जो है ना हिमालय जो होती है, हिमालय है अपना, वो दोनों स्थित में मतलब दोनों देशों में स्थित है और जो मुख्य रूप से एक अद्वितीय पहाड़ी भू आकृति विज्ञान संरचना का निर्माण करते हैं। जो मुख्य रूप से जो है ना एक अद्वितीय पहाड़ी के रूप में वहाँ की भूमि की आकृति, भूमि की जो किस तरह से आकृति बनाई गई है उसकी संरचना का निर्माण करता है। जबकि नेपाल के पास भारत की सीमा से लगे तराई क्षेत्र में मैदानी भूमि का बड़ा हिस्सा है। ये जो नेपाल और भारत का जो ना सीमा सटा हुआ ही है, बहुत ही करीब है एक ये दोनों देश, ठीक है।
भूटान मुख्य रूप से एक पर्वतीय और पहाड़ी पहाड़ी देश है। ये जो ना भूटान जो है मुख्य रूप से जो ना वहाँ के पर्वतीय क्षेत्र है, पहाड़ी क्षेत्र है। भूटान में मतलब पहाड़ ज़्यादा हैं, ठीक है, तो इस प्रकार वो पहाड़ी देश हैं। इसके भूगोल में बहुत कम भिन्नताएं हैं, यदि कोई हो नहीं नहीं, ये जो ना भूटान का जो ना भौगोलिक मतलब ज्योग्राफी के रूप में जो ना इसमें भिन्नताएं, अलग अलग प्रकार की विविधताएं जो ना बहुत कम है। दोनों देश पूर्णतः भूमिबद्ध है। उनकी खुले समुद्र की ओर पहुंच उनके पड़ोसियों के माध्यम से विशेष विशेष तौर से केवल भारत के माध्यम से है। ओके, इसके विपरीत श्रीलंका और मालदीव दोनों देश हिंद महासागर में स्थित द्वीप राष्ट्र हैं। ये जो है श्रीलंका हो गया, मालदीव हो गया, जो है ना ये अपना हिंद महासागर में ही स्थित द्वीप देश हैं। दोनों देश न केवल अपने भौगोलिक स्थिति में पृथक हैं, बल्कि उनके भूगो भूभाग के अंदर स्थलाकृतिक विविधता न्यूनतम है। यह जो है दोनों देश न केवल जो है ना अपना भौगोलिक अस्तित्व के पृथक हैं, यानी कि भौगोलिक स्थिति के रूप में हम लोग का आ, सामने अच्छी भी है, बल्कि इसके अलावा जो है ना वहाँ की जो है ना श्रीलंका हो गया, मालदीव हो गया, ये जो है ना उसका स्थलाकृति से जो है ना विविधता यानी कि भिन्नताएं हैं, ठीक है। उसके जबकि श्रीलंका ने कि अपनी उत्तरी क्षेत्रों के स्थलों में मामूली अंतर है, ठीक है। उसके तो मालदीव की अपने छोटे भूभाग में एक समान भौगोलिक संरचना है। उसके बाद टेक्टोनिक्स प्लेट, ये जो है ना प्लेट है हिमालय में जो है ना, ये हिमालय के अंतर्गत जो है ना वो टेक्टोनिक प्लेट होती है, ओके, एक दूसरे के साथ पलटती है। इसके बारे में हम लोग एक क्लास लाएंगे, टेक्टोनिक प्लेट क्या होता है इसको बेहतरीन तरीके से समझेंगे, ठीक है। ये प्लेट है हिमालय में है, ओके, हिमालय के अंदर अब होती है, तो वो दोनों को टकराने से होती है यह प्लेट। इसके एक सिद्धांत हैं, उसके माध्यम से दक्षिण एशिया की स्थानीय विविधता को समझाया गया है। ओके, दक्षिण एशिया के बारे में टेक्टोनिक प्लेट के माध्यम से जो सिद्धांत हैं उसके बारे में समझाया गया है। इस सिद्धांत के अनुसार आरंभ में सुपर कॉन्टिनेंट गोंडवाना का हिस्सा था। ये जो है ना टेक्टोनिक प्लेट के सिद्धांत के अनुसार ये कहा जाता है शुरुआती तौर पर सुपर कॉन्टिनेंट जो है वो गोंडवाना का हिस्सा था। समय के साथ इस महाद्वीप के यूरेशियन प्लेट के से टकराने से विशाल भारतीय ऑस्ट्रेलियाई प्लेट का निर्माण हुआ। समय के साथ बदलते बदलते समय जैसे आगे बढ़ते गया, इससे जो है ना महाद्वीप के यूरेशियन प्लेट जो है एक दूसरे के साथ टकराने से भारतीय ऑस्ट्रेलिया का प्लेट निर्माण हुआ, जो एक ना प्लेट जिस तरह से है ना टेक्टोनिक प्लेट हो गया, यूरेशियन प्लेट हो गया, उसी तरह से भारत और ऑस्ट्रेलिया के दोनों के बीच में ना एक प्लेट हो गया, वो दोनों का जो है उसी से भारतीय ऑस्ट्रेलिया प्लेट के नाम से जाना गया, उसका निर्माण हुआ, जिसके उत्तरी भाग में विशिष्ट रूप से भारतीय प्लेट के रूप में जाना जाता है। जो उत्तरी भाग में विशेष रूप से भारत का प्लेट हो गया और दक्षिण भाग में उपमहाद्वीप भूभागिक आधार बन जाता है, ठीक है। उसके दुनिया के अन्य हिस्सों की तुलना में इस क्षेत्र की भू मूलभूत मूलभूत भूभौतिकीय संरचनाएं काफ़ी देर से अस्तित्व में आई, ओके, इसलिए यह आश्चर्य की बात नहीं है, ठीक है। हिमालय को सबसे युवा पर्वत कहा जाता है। हिमालय को जो ना सबसे यंग पर्वत कहा जाता है, ओके, आप सभी समझ सकते हैं, जान सकते हैं इसके बारे में। जब हम दुनिया भर में अन्य महाद्वीपों को स्थानीय विशेषताओं का अवलोकन करते हैं तो बृहद भूभौतिकी प्रक्रिया में इस क्षेत्र के भूभाग का सबसे महत्वपूर्ण विविधता प्रदान की जाती है। जब हम लोग दुनिया भर में पूरा विश्व में इस महाद्वीप के बारे में समझते हैं, जानते हैं, इसकी विशेषता का संरचना करते हैं, ओके, तो इसमें सबसे हम लोग महत्वपूर्ण भूभाग इसी के बारे में हम लोग प्रदान करते हैं, ठीक है। वृहद भौगोलिक भौगोलिक विविधताओं के बावजूद दक्षिण एशिया का अधिकांश भाग ऐतिहासिक रूप से भारत नामक एक राजनीतिक इकाई है। ओके, इर्द गिर्द एकीकृत था। इसके जो ना भारत नामक एक राजनीतिक इकाई के इर्द गिर्द आसपास ही एकत्रित था, मौजूद था, जिसमें क्षेत्र जिसमें क्षेत्र के विभिन्न हिस्सों में काफ़ी सांस्कृतिक आदान प्रदान हुआ। सभी प्रकार की भूभौतिकीय संरचनाओं का अस्तित्व इस क्षेत्र के जीवाश्म ईंधन जैसे केवल कुछ प्राकृतिक संपदाओं को छोड़कर प्रकृति की अधिकांश प्राकृतिक निधियों और उपहारों में आत्मनिर्भर बनता है, ठीक है। हालांकि ग्लोबल वार्मिंग जो भूमंडलीय तापमान वृद्धि की तीव्र दर मालदीव जैसे कुछ देशों के लिए एक संभावित खतरा पैदा करती है। इसके अलावा दूसरे क्षेत्र में अनेक आपदाएं जैसे वृहद स्तर पर बाढ़ और सूखे की समस्या उत्पन्न होती है। इसके अलावा जो है दूसरे क्षेत्र हो गया, दूसरे देश में हो गया, आपदाएं होती है, जैसे आपदाएं बाढ़ हो गया, सूखा हो गया, इस तरह से चीज़ें उत्पन्न होने लगती है, ये सभी समस्याएं उत्पन्न होने होने लगती है। ये क्षेत्र की विशेष के बारे में बताया जा रहा था, तो उस क्षेत्र के बारे में बताया गया कौन कौन से देश में किस तरह से वहाँ की क्षेत्र की स्थिति है। जैसे भारत की चौहद्दी के बारे में बताया गया, उसके बाद नेपाल के बारे में बताया गया, भूटान में जो है ना वहाँ पहाड़ी क्षेत्र ज़्यादा है, नेपाल में हिमालय है, तो ये सभी चीज़ें हैं जो ना बांग्लादेश में अलग हैं, पाकिस्तान पाकिस्तान और भारत का जो ना क्षेत्र लगभग लगभग मिलता जुलता है, लेकिन भिन्नताएं हैं। उसके बाद इसके अलावा जो ना बांग्लादेश में भी अलग अलग प्रकार के हैं, ठीक है। तो इस प्रकार हम लोग जो ना क्षेत्र की विविधता के बारे में भी देख चुके हैं, जो जैसे कि मैंने पहले भी बताया था कि इस सेशन में जो है ना दो टॉपिक्स को कवरिंग करेंगे। देखिए अच्छा खासा लंबा वीडियो भी बन गया, ड्यूरेशन अच्छा खासा बन गया। तो इस तरह से जो हम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को फिर नेक्स्ट सेशन में के माध्यम से कवर करेंगे, ठीक है। तो बस बस आज के सेशन में बस इतना ही रहने देते हैं, काफ़ी लंबा भी वीडियो बन गया। उसके बाद सो प्लीज़ आप सभी जो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए और प्लीज़ मेरा एक्सप्लेनेशन ज़रूर बताएं, ठीक है, कैसा रहा एक्सप्लेनेशन। और जो भी चैनल में न्यू है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को जरूर हिट कीजिए ताकि ने, नेक्स्ट पार्ट जैसे भी अपलोड हो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, कमेंट कमेंट में जो भी डाउट हो डाउट पूछिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए थैंक यू।